DRDO ऐसा विभाग है जो सीधे सीधे प्रधानमंत्री के नीचे आता है। पेगासस कहां गया? मेरे और आपके मोबाइल में था। प्रदीप कुरुलकर के मोबाइल में पेगासस होता तो शायद पहली व्हाट्सएप चैट में ही पकड़ा जाता। ये प्रधानमंत्री की नाक के नीचे हो रहा है। संघ से जुड़ा हुआ व्यक्ति देश की संवेदनशील सूचनाएं दुश्मन देश को एक महिला के मार्फत दे रहा है। breakingnews होनी चाहिए। मैं पिछले चार पांच दिन से लगातार टीवी देख रहा था कि कहां ये खबर आती है। कुछ चैनल्स ने चलाई। मैं आपसे एक काल्पनिक सवाल पूछता हूं, अगर ये व्यक्ति कांग्रेस से जुड़ा होता तो आज क्या होता? लगातार इस पर आप लोग, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूं, पूरा का पूरा मीडिया सरकारी प्रश्रय से सिर्फ और सिर्फ यही खबर चला रहा होता, बाकी सब कुछ भूल चुका होता। ये फर्क क्यों है? एक गैर पंजीकृत संस्था से जुड़ा हुआ व्यक्ति, आज संघ की ये हिम्मत है कि कहती है कि हमारा इससे कोई मतलब नहीं। सैक्सोफोन वो आपके लिए बजाता था, आपकी धुन पर वो नाच रहा था, आपकी धुन पर चार पीढ़ियों से वो नाच रहा था, और आज जब वो पकड़ा जाता है तो संघ कहता है कि हमारा इससे कोई सरोकार नहीं है, कोई संबंध नहीं। यह है संघ की असलियत कि जब पकड़ा जाए तो साहब हमारा तो मेंबरशिप रजिस्टर ही नहीं है, कहां है हमारा, इसका नाम कहीं भी नहीं है। लेकिन आज जो, जो दौर है वो मोबाइल का दौर है, इंटरनेट का दौर है, और इंटरनेट की याददाश्त बहुत मजबूत होती है, हमसे और आपसे कहीं ज्यादा मजबूत होती है। इसलिए ये सारे फोटोज, ये सारे वीडियोज आपके सामने हैं। अब ये नहीं कह सकते कि साहब मेंबरशिप रजिस्टर तो है ही नहीं, कहां लिखा हुआ है प्रदीप कुरुलकर का नाम? प्रदीप कुरुलकर की अपनी जुबानी आपने टीवी पर देखा, आपने स्क्रीन पर देखा, मोहन जी भागवत बैठे हुए हैं और प्रदीप कुरुलकर व्याख्यान कर रहे हैं, अपनी पुस्तक के बारे में बात कर रहे हैं, संघ का गुणगान कर रहे हैं, संघ का स्तुतिगान कर रहे हैं। अब बताइए ये संबंध है या नहीं है? अब मैं आप पर छोड़ता हूं। सरेआम संबंध दिख रहा है, पीढ़ियों का संबंध दिख रहा है, ना केवल संघ से दिख रहा है, इस पीढ़ी का तो पाकिस्तान से भी संबंध सबके सामने है। ये रिश्ता क्या है हम ये जानना चाहते हैं। ये यही सरकार है भारतीय जनता पार्टी की कि जब आईएसआई को आप पठानकोट में बुलाते हैं निरीक्षण करने तो क्लीन चिट आईएसआई को देते हैं कि साहब इन्होंने तो बड़ा सहयोग दिया जांच में, और ये तो कहते हैं कि पठानकोट में भारतीय सैनिकों ने ही खुद हमला बोल दिया। देखिए ये शर्मनाक बात है या नहीं, मुझे बताइए।
आप देख रहे हैं Desh Live, देश की आवाज।
आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। Desh Live में आपका स्वागत है। मैं हूं Sahal Qureshi। इस वक्त की एक बड़ी खबर जो मीडिया से गायब है, DRDO के निदेशक प्रदीप कुरुलकर पाकिस्तान को देश की कई अहम और संवेदनशील जानकारियां साझा करने के आरोप में गिरफ्तार किए गए हैं। अब जासूसी के आरोप में गिरफ्तार DRDO के जो अधिकारी हैं इनसे RSS का सीधा नाता है, यह कहना है कांग्रेस पार्टी का। कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता पवन खेड़ा ने तो यह भी कहा कि कुलकर ने एक यूट्यूब चैनल को पिछले साल एक अपना इंटरव्यू दिया था, उसमें उन्होंने बताया था कि किस तरीके से उनके पूर्वजों का भी RSS से काफी अच्छा रिश्ता, नाता, ताल्लुक रहा है। और कई ऐसे वीडियोस और फोटोज भी आए हैं, उसके बारे में आपको बताएंगे कि जिसमें ये प्रदीप कुलकर जो है वो खुद RSS के कार्यक्रमों को संबोधित कर रहे हैं। हालांकि जब देखा कि मामला खराब हुआ तो RSS ने पल्ला झाड़ लिया। RSS ने कहा कि नहीं, हमारा इनसे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन सवाल तो ये उठता है कि जो DRDO जो है उसका जो कामकाज जो, जो रहता है वो बिल्कुल प्रधानमंत्री के बिल्कुल हाथ के नीचे है तमाम चीजें, और ऐसे में वहां का एक इतना बड़ा अधिकारी पाकिस्तान को, जिसे दुश्मन देश कहते हैं सरकार के लोग, वो पाकिस्तान को कई अहम जानकारियां दे रहे थे। उसमें रॉकेट से जुड़ी जानकारियां, रोबोटिक जानकारियां, कई अहम जानकारियां थी। आने वाले दिनों में भारत जो, अ, साइंस के तबके में, अ, उसमें जो आगे बढ़ने वाला था, जो चीजें और, अ, विकसित करने वाला था, वो तमाम जानकारियां थी जो इन्होंने जाकर पाकिस्तान को दी थी। आप सोचिए, इतनी बड़ी खबर, लेकिन मीडिया में बिल्कुल सन्नाटा पसरा है। मीडिया इस खबर पर कुछ भी नहीं पूछ रहा है सवाल। ऐसे में पवन खेड़ा ने सही कहा है। पवन खेड़ा ने कहा है कि अगर ये व्यक्ति किसी दूसरे मजहब, धर्म या पार्टी या संगठन से अगर ताल्लुक रख रहा होता तो मीडिया लगातार इस खबर को चला रहा होता, कई दिनों तक मीडिया इस पर बहस करवा लेता। लेकिन अभी इस वक्त मीडिया खामोश, इस खबर पर, मीडिया इतनी बड़ी खबर पर कुछ भी नहीं बोल रहा है। मीडिया से यह खबर बिल्कुल गायब कर दी गई है। तो ये सवाल उठना लाजमी है। इसी खबर पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Desh Live सब्सक्राइब न किया हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म्स पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर आप Desh Live को पेज को फॉलो करें। Sahal Qureshi और Sahal Qureshi ऑफिशियल पेज को भी जरूर फॉलो करें। हमने हमारा नंबर दिया हुआ है, हमारा ज्यादा से ज्यादा सहयोग करें। अगर आप फेसबुक पर हमारी वीडियो देख रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा स्टार बटन दबाकर हमारा समर्थन करें। तो हम बात कर रहे हैं DRDO के की मैन किस तरीके से जासूसी करते हुए पकड़े गए। कांग्रेस ने कहा कि इनका सीधा ताल्लुक RSS से है। मीडिया इस पूरे मामले पर खामोश है। मीडिया में कहीं पर कोई डिबेट या बहस नहीं हो रही है, क्योंकि इनका नाम प्रदीप कुलकर है, इनका नाम परवेज सैयद या परवेज नहीं है। इस वजह से इस पर कोई बहस मीडिया नहीं करेगा। और दूसरा ये कि RSS के करीबी रहे हैं, आरएस की, RSS की सभाओं को, RSS के कार्यक्रमों को संबोधित किया करते थे। विस्तार से आपको हम इस बारे में आज बताएंगे।
कि कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा ने कहा है कि DRDO ऐसा विभाग है जो सीधे प्रधानमंत्री के तहत आता है। संघ से जुड़ा शख्स संवेदनशील सूचनाएँ दुश्मन देश को दे रहा था, लेकिन मीडिया से खबर गायब है। ये गद्दार अगर किसी और राजनीतिक दल से जुड़ा हुआ होता तो मीडिया इसके अलावा कोई और खबर ही नहीं चला रहा होता, अभी इसी पर लगा हुआ होता। बिल्कुल सही बात कही पवन खेड़ा ने। तो ट्विटर पर भी इसको लेकर कई अलग अलग ट्वीट्स आए, कई चीजें आई। सोशल मीडिया पर इसको लेकर थोड़ी सी खबर वो होने लगी है। तो मामला यह कि कांग्रेस ने बुधवार को ये तमाम आरोप लगाए और ये कहा कि प्रदीप कुलकर जो है वो RSS के सक्रिय स्वयंसेवक हैं। बीते तीन मई को महाराष्ट्र राज्य आतंकवाद निरोधी दस्ता यानी कि जो एटीएस है, उसने जो है वो हनी ट्रैप के एक संदिग्ध मामले में पाकिस्तान स्थित खुफिया अधिकारियों के साथ कथित रूप से गलत संचार करने के आरोप में पुणे में DRDO अधिकारी प्रदीप कुलकर को गिरफ्तार किया था। बताया ये जा रहा है कि ये वो लड़की वगैरह की कुछ फोटो वोटो के चक्कर में हनी ट्रैप में आ गए और उसके बाद में शायद ब्लैकमेल या कुछ चीजें हुई होगी कि भाई आप अगर जानकारी नहीं दोगे तो आपके नंगे फोटो हम सब बता देंगे आपको, सब सोशल मीडिया पर सब जगह चला देंगे। हो सकता है इस तरह कुछ मामला, क्योंकि अमूमन हनी ट्रैप में यही होता है कि धमकी दी जाती कि आपकी फोटो वायरल कर देंगे, या फिर धमकी ये दी जाती कि आप इतना पैसा दे दो हमें, है ना। तो इस तरह की कुछ धमकी या तो होगी, तो इसके बदले में ये जानकारियां दे रहे थे। आप सोचिए, हनी ट्रैप में फंसकर एक इतनी बड़ी संस्था का वैज्ञानिक देश की सुरक्षा से जुड़ी हुई इतनी बड़ी जानकारियां दुश्मन देश को दे रहा है, और इतना सब होने के बाद भी मीडिया खामोश है। प्रधानमंत्री की तरफ से उफ तक भी एक ट्वीट नहीं आया, उफ तक एक अल्फाज प्रधानमंत्री ने नहीं बोला। अगर यही अधिकारी किसी और पार्टी से ताल्लुक रखने वाला होता, किसी और संगठन से होता, या ये मान लीजिए कि अगर सरकार कांग्रेस की होती, तो आज बीजेपी सड़क से लेकर संसद तक कितना उत्पात मचा रही होती, ये देखने के लिए आप 2012 को याद कर लें, इसे समझने के लिए आप 2012-13 को याद कर लें। तो इस मामले में अधिकारी ने कई मिसाइलें सहित DRDO की रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण परियोजनाओं पर यह काम इन्होंने किया हुआ है। उनके खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया था। अब ऐसे में मोहम्मद जुबैर हैं जो अक्सर सरकार की हवा निकालते रहते हैं, RSS की, और जो नफरती चिंटू हैं उनकी हवा अक्सर निकालते रहते हैं ट्विटर के जरिए और अपने अल्ट न्यूज के जरिए। तो मोहम्मद जुबैर ने ट्वीट किया, मोहम्मद जुबैर ने बातें बताई कि according to the DRDO website Pradeep Kullar, Pradeep Kulkar was a key member of Akash team and Agni project. यानी जो आकाश टीम थी और जो अग्नि प्रोजेक्ट है उसका की मेंबर है ये व्यक्ति। कितनी जानकारियां इसके पास होगी, कितनी जानकारियां ये पाकिस्तान को दे रहा होगा, इस बात का आप अंदाजा लगाइए कि पूरा प्रोजेक्ट का ये की मेंबर था।
His area of specialization is design and development of missile launchers. आप सोचिए, इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी इनको दी गई थी और ऐसा व्यक्ति पाकिस्तान को हमारे यहाँ की जासूसी कर रहा था। RSS का कार्यकर्ता बताया जाता है। कांग्रेस पार्टी का कहना है कि यही RSS का असली चेहरा है। क्या RSS अब पल्ला झाड़ रही कि हमारा इनसे कोई ताल्लुक नहीं है? लेकिन जो तस्वीरें हैं वो बहुत कुछ कहती है, तस्वीरें सब कुछ बयान कर रही है। हालाँकि अदालत ने जो है वो विशेष अदालत ने कुलकर की पुलिस हिरासत को जो है पंद्रह दिनों के लिए बढ़ा दिया है ताकि इससे और कुछ पूछताछ की जा सके, जाँच की जा सके। आरोपी जो है वो हिरासत में इससे पूछताछ करना चाहती है पुलिस और जाँच एजेंसी। आप तो ये पूछताछ होगी। लेकिन दिल्ली स्थित कांग्रेस मुख्यालय में एक संवाददाता सम्मेलन को जब संबोधित कर रहे थे पवन खेड़ा, तो उन्होंने एक के बाद एक कई आरोप लगा। उन्होंने कहा कि आरोपी हिरासत में है और RSS के साथ उसका क्या ताल्लुक लगा, क्या ताल्लुक है। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि राष्ट्र विरोधी चेहरा जो है वो RSS का इससे उजागर हो जाता है, क्योंकि इसको लेकर जैसे मैंने कहा कि दावा किया जा रहा है कि RSS के एक सक्रिय स्वयंसेवक नेता और DRDO के अनुसंधान एवं विकास यानी कि इंजीनियरिंग के एक निदेशक प्रदीप कुलकर को महाराष्ट्र एटीएस ने पाकिस्तान की ओर से जासूसी करने के आरोप में गिरफ्तार किया है। यह मामला RSS एक तथाकथित राष्ट्रवादी संगठन होने के झूठ और कपट को उजागर करता है, क्योंकि इनके कई और अलग-अलग वीडियोस भी आए हैं। कांग्रेस ने ही एक वीडियो ट्वीट किया है और DRDO में वैज्ञानिक प्रदीप कुलकर को महाराष्ट्र एटीएस ने पाकिस्तान के लिए जासूसी करने के मामले में पकड़ा है। प्रदीप अक्टूबर 2022 से व्हाट्सएप पर पाकिस्तानी महिला से जुड़ा हुआ था। प्रदीप की चार पीढ़ियाँ संघ से जुड़ी रही हैं। यह खुद संस्कार भारती में संगठन मंत्री था और 14 साल तक पुणे में संघ की शाखा में सैक्सोफोन बजाता था। ये दावा किया है कांग्रेस पार्टी ने ट्वीट के जरिए और ये वीडियो भी इसमें इसकी ट्वीट में आपको नजर आ रही है। एक अन्य ट्वीट खेड़ा ने किया है और उसमें उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री की नाक के नीचे DRDO के निदेशक के पद पर आसीन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बेहद करीबी प्रदीप कुलकर पाकिस्तान को संवेदनशील सूचनाएँ दे रहा था। यह गद्दार अगर किसी और राजनीतिक दल का होता तो मीडिया इसके अलावा और कोई खबर चला रहा ही नहीं होता। यह भी ट्वीट किया है पवन खेड़ा ने। उसके अलावा पवन खेड़ा ने कहा कि DRDO एक ऐसा विभाग है जो सीधे प्रधानमंत्री के नीचे आता है। संघ से जुड़ा शख्स जो है वो देश की संवेदनशील सूचनाएँ दुश्मन देश को दे रहा था, लेकिन खबर गायब है। अगर ये शख्स किसी और पार्टी से जुड़ा होता तो क्या होता?
जब प्रदीप कुलकर पकड़ा गया तो संघ ने कहा इससे हमारा कोई नाता नहीं है, यही संघ की असलियत है। ये पवन खेड़ा लिखते हैं ट्वीट पर। इसके अलावा और भी कई चीजें आई है। तो सवाल उठना लाजमी है कि DRDO एक बड़ा वो है इदारा है और उसका एक बड़े पद का वैज्ञानिक अगर इस तरीके से देश के लिए जासूसी करता पकड़ा जाए और उसके बाद भी, उसके बावजूद भी मीडिया से खबर गायब रहे तो, तो फिर इस देश का भगवान ही मालिक, अल्लाह ही मालिक, ईश्वर ही मालिक, यही कहेंगे आप। तो जो मालिक होने का दावा करते हैं उन्हें तो शायद डूबकर मरी जाना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस पर कमेंट करें, इसे लाइक करें, इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आपने हमारा चैनल Desh Live सब्सक्राइब न किया हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।
देश और दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल का बटन जरूर दबाएँ।